अगर बात की जाए भोजपुरी सिनेमा की तो भोजपुरी सिनेमा में कई ऐसे सिंगर हैं जो आज करोड़ों के मालिक हैं, जिनके पास कई महंगी गाड़ियां और कई आलीशान बंगले हैं, जो अपने नए नए गाने से हर महीने काफी मोटी रकम कमाते हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं भोजपुरी के पांच ऐसे अभिनेता और गायक जिन्होंने कमाई के मामले में बॉलीवुड को भी पीछे छोड़ दिया है। और वीडियो के अंत में आपको बताएंगे 2023 में आई खबरों के रिपोर्ट के मुताबिक भोजपुरी में सबसे अमीर हीरो कौन है। तो बने रहिए वीडियो में अंत तक, वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। तो आइए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं दिनेश लाल यादव से, जिन्हें भोजपुरी इंडस्ट्रीज में निरहुआ के नाम से भी जाना जाता है। फिल्मों में इनके काम करने का अंदाज बहुत ही स्पष्ट दिखाई देता है। इसी कारण से भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्रीज में इन्हें आमिर खान के नाम से भी जाना जाता है। सिनेमा में अच्छा परफेक्शन होने के कारण निरहुआ के फिल्म का डिमांड काफी अधिक है। निरहुआ अपनी एक फिल्म करने के लिए 35 से 40 लाख तक रुपए की फीस लेते हैं और एक साल में वे 8 से 10 फिल्में करते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक दिनेश लाल यादव की कुल संपत्ति 10 करोड़ रुपए बताई जाती है। अब बात कर लेते हैं रवि किशन की। रवि किशन भोजपुरी फिल्म के एक बहुत बड़े अभिनेता है। इसके साथ वे राजनीतिज्ञ, फिल्म निर्माता और टेलीविजन सेलिब्रिटी हैं। रवि किशन 350 से भी ज्यादा फिल्मों में काम किए हैं। इन्होंने बॉलीवुड में भी अपनी पहचान बनाई है। ये एक फिल्म करने के लिए 50 लाख तक की फीस लेते हैं और साल में तकरीबन 15 से 20 फिल्में करते हैं। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार रवि किशन की वर्तमान संपत्ति 20 से 21 करोड़ रुपए की है। हम लोग ये अगले एक्टर आते हैं भोजपुरी के ट्रेंडिंग स्टार खेसारी लाल यादव। एक गरीब परिवार में खेसारी लाल यादव का जन्म हुआ। इनके पिता किसानी करके परिवार चलाते थे। खेसारी को बचपन से ही गाना गाने का बहुत शौक था। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्रीज में पहुंचने के लिए खेसारी लाल को बहुत स्ट्रगल करना पड़ा। अब भोजपुरी इंडस्ट्रीज के सुपरस्टार और सबसे महंगे स्टार में इनकी गिनती की जाती है। यह अपने एक फिल्म करने के लिए 45 से 50 लाख तक की फीस लेते हैं और एक साल में तकरीबन 10 से 12 फिल्में करते हैं। खेसारी लाल की वर्तमान संपत्ति की बात करें तो 30 से 37 करोड़ रुपए की बताई जाती है, मतलब कि इनकी वर्तमान संपत्ति 30 से 37 करोड़ रुपए है। हम लोग के अगले नाम आते हैं मनोज तिवारी, जिनका जन्म 1973 में बिहार के एक छोटे से गांव में हुआ था। मनोज तिवारी मुख्य रूप से भोजपुरी सिनेमा के अभिनेता, गायक और म्यूजिक डायरेक्टर हैं। मनोज तिवारी भोजपुरी सिनेमा में आने से पहले 10 साल भोजपुरी गायक के रूप में काम किए हैं। मनोज तिवारी अनुराग कश्यप के द्वारा निर्धारित फिल्म गैंग्स ऑफ वासेपुर के लिए एक लोकप्रिय गीत जिया हो बिहार के लाला भी गा चुके हैं। भोजपुरी फिल्म के बादशाह और सबसे अमीर अभिनेताओं में इनका नाम शुमार किया जाता है। एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मनोज तिवारी की कुल संपत्ति 24 से 25 करोड़ रुपए की बताई जाती है। पांचवें नंबर पर आते हैं भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह। पवन सिंह एक भारतीय भोजपुरी भाषा के गायक और भोजपुरी फिल्मों के सलमान खान हैं। पवन सिंह अभी तक 100 से अधिक फ़िल्में कर चुके हैं और इनकी अधिकतर फ़िल्में हिट होती हैं। 800 से ज़्यादा म्यूज़िक एल्बम भी ये बना चुके हैं। इनका जन्म बिहार के आरा ज़िले में एक गरीब किसान परिवार में हुआ था। इन्होंने महज ग्यारह वर्ष की उम्र में भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में अपना पहला कदम रखा था। आज के समय में इनकी कुल संपत्ति 40 करोड़ रुपए की बताई जाती है। मतलब कि वर्तमान में पवन सिंह के पास 40 करोड़ रुपए की संपत्ति है। तो उम्मीद करता हूं आज की इस छोटी सी वीडियो से भोजपुरी के ये टॉप फाइव एक्टर्स के कमाई के बारे में आपको जानकारी मिली होगी। और साथ में आप लोग ये भी बता सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि भोजपुरी में सबसे अमीर अभिनेता और गायक कौन है। यदि आज का यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके इसे शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।